तो बच्चों कैसे हैं आप सब, बहुत बहुत स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज का ये वीडियो class 12th के बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं class 12th का जो आपका hindi इलेक्टिव का सब्जेक्ट है, इसका cbse के द्वारा जारी किया गया फाइनल syllabus इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। अगर आप अपना बोर्ड एग्जाम 2024-25 में देने जा रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस एक वीडियो के अंदर पूरा मैं आपको पूरे साल भर का जो आपका syllabus है ना वो बताने वाला हूँ, और ये बताऊँगा कि कौन-कौन से चैप्टर आपको पढ़ने हैं और कौन-कौन से चैप्टर आपको नहीं पढ़ने हैं, ठीक है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। और एक स्पेशल रिक्वेस्ट रहेगा आप सभी बच्चों से कि अगर आपके पास ओल्ड वाली एनसीईआरटी बुक है, जी हाँ बच्चों, अगर आपके पास ओल्ड वाली एनसीईआरटी की बुक्स है तो उसके अंदर क्या होता है ना, कुछ एक्स्ट्रा चैप्टर्स दिए हुए रहते हैं जो कि आपको नहीं पढ़ना होता है, ठीक है। तो अपनी किताब लेकर के बैठ जाइए साथ ही साथ और निशान लगा लीजिए कि कौन-कौन से चैप्टर आपको पढ़ने हैं और कौन-कौन से चैप्टर आपको नहीं पढ़ने हैं, ठीक है। अगर आपके पास ओल्ड वाली एनसीईआरटी बुक नहीं है तो आप काम कर सकते हैं कि भैया आप अपनी नोटबुक के अंदर यानी कॉपी के अंदर लिख सकते हैं चैप्टर्स को जो आपको पढ़ना है। और अगर आपके पास अ, मतलब नई वाली एनसीईआरटी बुक है तब तो वेल एंड गुड है, ठीक है। और देखिए ओल्ड वाली एनसीईआरटी बुक का मैंने जिक्र इसलिए किया क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो कि सेकेंड हैंड यहाँ पर बुक्स जो है बाय करते हैं पढ़ने के लिए, या फिर उनके दीदी भैया होते हैं, उनके सीनियर्स होते हैं, वो उनको एनसीईआरटी बुक्स दे देते हैं, तो उससे वो पढ़ने लग जाते हैं, ठीक है। तो ओल्ड वाली जो एनसीईआरटी बुक है बच्चों, उसके अंदर बहुत सारे एक्स्ट्रा चैप्टर्स हैं जो कि आपको नहीं पढ़ना है, इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में इसका जिक्र किया, ठीक है। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। आगे चलते हैं। आगे बढ़ने से पहले और अपना syllabus समझने से पहले एक इंपॉर्टेंट अपडेट मैं आपको बता देता हूँ कि अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन नहीं हुए हैं तो वहाँ पर ज़रूर ज्वाइन हो जाइए। वहाँ पर हम आपको नोट्स हो गया या फिर इंपॉर्टेंट पीडीएफ वगैरह हो गया वो प्रोवाइड करवाते रहते हैं, ठीक है। डेली बेसिस पे कुछ ना कुछ अपलोड करते रहते हैं, वहाँ पर डालते रहते हैं, तो ज़रूर टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन हो जाइएगा। टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन होने के लिए सिंपली आपको टेलीग्राम पे जाना है और वहाँ पर सर्च करना है class twelve C B S E one two three. ये जैसे ही आप वहाँ पर सर्च करेंगे आपको हमारा टेलीग्राम का चैनल देखने को मिल जाएगा। तो आज ही ज्वाइन हो जाइए, लगभग ढाई हज़ार से ज़्यादा बच्चे ऑलरेडी ज्वाइन हो चुके हैं, ठीक है। और अभी तक आपने हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो नहीं किया, मतलब मेरे इंस्टाग्राम को फॉलो नहीं किया है आपने, तो आप फॉलो कर सकते हैं। ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है जय झा जीरो सेवन। कोई भी आपका डाउट रहता है जो आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो बेझिझक होकर के आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए अपने syllabus को समझते हैं। देखिए syllabus जो बनता है हमारा वो तीन किताबों से बनता है जो hindi इलेक्टिव के अंदर आपका है बच्चों, ठीक है। जो फर्स्ट बुक है आपका वो है अंतरा वाला, दूसरा वाला जो आपका बुक है वो अंतराल वाला है, और एक तीसरी किताब है जिसके बारे में बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होता है कि ये किताब भी है, है कि नहीं। तो वो मैं आपको बता देता हूँ। ये तीसरी किताब है अभिव्यक्ति और माध्यम वाली, जिसके अंदर से भी एग्ज़ाम के अंदर क्वेश्चंस आते हैं और आपका syllabus बनता है, ठीक है। तो ये तीनों बुक मिला करके आपका यहाँ पर hindi इलेक्टिव का syllabus यहाँ पर बनना है इन तीनों बुक के अंदर से। अब एक एक करके मैं इनके अंदर से बता देता हूँ कि कौन-कौन से चैप्टर आपको पढ़ने हैं।
एक एक बुक के अंदर से, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले तो जो आपका अंतरा वाला बुक है, अंतरा भाग दो करके, ये मैंने निकाल लिया है और उसका जो विषय सूची वाला पेज होता है वो मैंने यहाँ पर एनसीईआरटी का निकाल लिया है। ध्यान रखिएगा मैं जो किताब इस्तेमाल कर रहा हूँ वो 2024-25 की जो नई किताबें आई हैं एनसीईआरटी की वो इस्तेमाल कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए बच्चों जो भी चैप्टर्स आप देख रहे हैं वो सारा का सारा आपको पढ़ना है, कुछ भी डिलीट नहीं, ठीक है। जैसे अगर मैं यहाँ पर कविता खंड में आधुनिक जो कविता खंड है वहाँ से बात करूँ तो जयशंकर प्रसाद जी का यहाँ पर देवसेना का गीत हो गया और कार्नेलिया का गीत हो गया, ये दोनों ही आपको पढ़ना है। फिर सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी का सरोज स्मृति, ये भी आपको पढ़ना है। फिर अगला है यहाँ पर हमारा सच्चिदानंद हीरानंद वात्सल्य अज्ञेय जी का यह दीप अकेला और मैंने देखा एक बूंद, ये आपको पढ़ना है बच्चों। फिर चौथा है हमारा यहाँ पर केदारनाथ सिंह जी का बनारस और दिशा, ये भी आपको पढ़ना है। फिर फिफ्थ नंबर पे आपका आ जाता है रघुवीर सहाय जी का वसंत आया और तोड़ो, ये भी आपको पढ़ना है बच्चों, ठीक है। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो के लास्ट में मैं आपको बता दूंगा कि क्या-क्या आपका डिलीट हो रहा है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब यही बुक है हमारी, इसी के अंदर आपका जो प्राचीन वाला खंड आ जाता है, ठीक है। तो प्राचीन से थोड़ा सा देख लीजिए, प्राचीन अगर हम कवियों की बात करें तो उनमें से आपका एक तुलसीदास जी हो जाएंगे, उनका आपको भरत राम का प्रेम पढ़ना है और पद पढ़ना है, ठीक है। फिर हमारा मलिक मोहम्मद जायसी जी का जो बारह मासा है ये आपको पढ़ना है बच्चों। फिर विद्यापति जी का यहाँ पर जो पद है ये आपको पढ़ना है और घनानंद जी का कवित्त जो है ये आपको पढ़ना है बच्चों, ठीक है। तो प्राचीन से अगर बात करें तो ये सभी चीज़ें आपको पढ़नी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा है बच्चों, इसी तरह की और वीडियोस आप देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। जितना ज़्यादा वीडियो को आप लाइक करते हैं उतना ज़्यादा हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और वीडियोस को बनाने के लिए। चैनल पर अगर आप नए आ गए हैं और Vidyalay Study Point को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह की वीडियोस हम आपके लिए लेकर के आते रहते हैं। जैसे ही आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बगल में आपको बेल का घंटी घंटा कुछ भी कह सकते हैं उसका आइकन देखने को मिलेगा, उसको प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि जो भी हम नया वीडियो बनाएं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन पर आ जाया करे और आपकी जो तैयारी है एग्जाम्स के लिए वो और भी बेहतर से बेहतर तरीके से हो सके। और हाँ बच्चों, वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिएगा, क्योंकि आप एक लाइक जो करते हैं ना, इससे हमारा मोटिवेशन का जो लेवल है वो लाखों करोड़ों अरबों खरबों पता नहीं कितने गुना बढ़ जाता है, ठीक है। तो वीडियोस को लाइक ज़रूर किया कीजिए, आपके लिए फ्री है लेकिन हमारे लिए ये बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल है, ठीक है बच्चों। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए किताब हमारी यही है अंतरा भाग दो वाली, इसका जो गद्य खंड है यहाँ पर हम लोग आ गए, ठीक है। गद्य खंड के अंदर से टोटल आठ चैप्टर आपको पढ़ने हैं। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो पहला चैप्टर है आपका रामचंद्र शुक्ल जी का प्रेमधन की छाया स्मृति, ये आपको पढ़ना है। फिर जो दूसरा चैप्टर है आपका पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी का सुमरिनी के मन के, ये भी आपको पढ़ना है। फिर जो आपका तीसरा चैप्टर है फणीश्वर नाथ रेणु जी का यहाँ पर संवदिया, ये भी पढ़ना है और काफ़ी इंटरेस्टिंग चैप्टर है संवदिया, और मैं कहूँगा इंपॉर्टेंट चैप्टर भी है बच्चों, आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कई सारे क्वेश्चंस आपके इस चैप्टर से बनते हैं संवदिया वाले चैप्टर से, ठीक है। अगला जो आपका चैप्टर है फोर्थ चैप्टर भीष्म साहनी जी का गांधी नेहरू और यासेर अराफात, ये भी आपको पढ़ना है। फिर जो आपका पांचवा चैप्टर है असगर वजाहत जी का तेर पहचान चार हाथ साझा, ये आपको पढ़ना है बच्चों। फिर जो आपका छठा चैप्टर है निर्मल वर्मा जी का जहाँ कोई वापसी नहीं, ये भी पढ़ना है आपको। फिर सातवां जो चैप्टर है आपका ममता कालिया जी का दूसरा देवदास, ये भी आपको पढ़ना है बच्चों, ये भी काफ़ी इम्पॉर्टेंट एंड काफ़ी इंटरेस्टिंग चैप्टर है, मज़ा आएगा आपको पढ़ के। दूसरा देवदास जब आप पढ़ेंगे ना तो बहुत मज़ा आएगा। जब हमारी क्लास में पढ़ाया जा रहा था तो जो मेरे क्लासमेट थे वो सभी बहुत आनंद लेकर के इस चैप्टर को पढ़ रहे थे और डेफिनेटली आप भी बहुत ज़्यादा इंजॉय करेंगे इस चैप्टर को पढ़ते वक्त, ठीक है। चलिए अगला जो आपका चैप्टर है आठवां चैप्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का कुटज, ये भी आपको पढ़ना है और काफ़ी मोटिवेशनल चैप्टर है ये, ठीक है। तो टोटल आपको गद्य खंड से अंतरा भाग दो, अगर ये जो पुस्तक है इसकी बात करूँ, इसका जो गद्य खंड है इसमें से आठ चैप्टर आपको पढ़ना है बच्चों, ठीक है। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आया होगा। अब हम लोग अपनी अगली बुक पे चलते हैं जो कि है आपका अंतराल वाला, ठीक है। इसके अंदर लिमिटेड चैप्टर है, ठीक है, जो कि टोटल तीन चैप्टर है और यही आपको पढ़ना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो विषय सूची वाला पेज है वो मैंने निकाल लिया है। जो पहला चैप्टर है यहाँ पर सूरदास की झोपड़ी प्रेमचंद जी का, ये आपको पढ़ना है बच्चों। फिर जो दूसरा चैप्टर है विश्कोहर की माटी विश्वनाथ त्रिपाठी जी का, ये भी पढ़ना है आपको। और जो तीसरा चैप्टर है आपका, देखिए पहला दूसरा ये दोनों चैप्टर पढ़ना है और तीसरा चैप्टर भी आपको पढ़ना है अपना मालवा खाओ उजाड़ू सभ्यता में, जो कि प्रभाष जोशी जी का है, ठीक है। तो ये तीनों चैप्टर आपको पढ़ना है अंतराल वाली बुक से और काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा, बहुत छोटा बुक है आप समझ सकते हैं, ठीक है, और मज़ा आएगा इसके जो भी चैप्टर्स आप पढ़ेंगे ना, चाहे सूरदास की झोपड़ी हो गया, विश्कोहर की माटी हो गया, है कि नहीं, ये सारे चैप्टर्स पढ़ने में आपको बहुत मज़ा आएगा, ठीक है। चलिए अब हम लोग जो हमारी थर्ड बुक है अभिव्यक्ति और माध्यम वाली, इस पर आ जाते हैं, जिसके बारे में बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होता है, तो मैं आपको बता देता हूँ। तीसरी बुक रहने वाली है आपकी, ठीक है। ये जो बुक होती है ना बच्चों, ये इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों के लिए कंबाइंड होती है, ठीक है। और इसके अंदर जो चैप्टर्स होते हैं वो ग्यारहवीं के बच्चों के लिए भी होता है और बारहवीं के बच्चों के लिए भी होता है। और hindi आपका जो कोर होता है ना, उनके बच्चों के लिए भी होता है, मतलब जो बच्चे होंगे आप में से जिनके पास hindi कोर होगा उनके लिए भी होता है। और hindi इलेक्टिव यानी आप सभी बच्चे जो अभी इस वीडियो को देख रहे हैं आपके लिए भी इसके अंदर चैप्टर्स होते हैं, ठीक है। तो मैं वही चैप्टर्स आपको बताने वाला हूँ जो आपको पढ़ना है बच्चों, जो एक्स्ट्रा चैप्टर्स होंगे जो आपको नहीं पढ़ना होगा वो नहीं बताऊँगा, ठीक है। ध्यान से समझिएगा बिल्कुल। तो जो आपका जनसंचार माध्यम और लेखन की मैं बात करूं जो कि इकाई एक है आपका, यूनिट नंबर वन है, इसके अंदर से तीसरा चैप्टर, चौथा चैप्टर और पांचवा चैप्टर, ये तीनों ही चैप्टर आपको पढ़ने हैं। एक बारी मैं इनका नाम भी बता देता हूँ। देखिए तीसरा चैप्टर का नाम है विभिन्न माध्यमों के लिए लेखन, ये आपको पढ़ना है, ठीक है। अगला है पत्रकारीय लेखन के विभिन्न रूप और लेखन प्रक्रिया, ये भी आपको पढ़ना है। फिर है आपका विशेष लेखन स्वरूप और प्रकार, ये आपको पढ़ना है बच्चों, ठीक है। आगे चलते हैं। अब जो आपका इकाई नंबर दो यानी कि यूनिट नंबर सेकंड जो है आपका, इसमें से देखिए क्या क्या पढ़ना है। और यूनिट सेकंड का नाम है सृजनात्मक लेखन बच्चों, ठीक है। इसके अंदर जो आपका छठा चैप्टर है कैसे बनती है कविता, ये आपको पढ़ना है बच्चों। जो आपका सातवां चैप्टर है नाटक लिखने का व्याकरण, ये भी पढ़ना है आपको। जो आपका आठवां चैप्टर है बच्चों कैसे लिखे कहानी, ये भी आपको पढ़ना है बच्चों। टोटल आपको यहाँ पर अभिव्यक्ति माध्यम के अंदर छः चैप्टर पढ़ना है, ठीक है। तीन जो पहले मैंने आपको बताया और तीन ये चैप्टर। इसके आगे के जो भी चैप्टर्स है वो सभी के सभी, जैसे कि नौवां हो गया, दसवां हो गया, ये सब डिलीट है। ये तो ग्यारहवीं के लिए है, वैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ भी है, ठीक है। इसके आगे देखेंगे तो और भी बहुत सारे चैप्टर है, ये सभी आपको नहीं पढ़ना है, आपके लिए नहीं है बच्चों, ठीक है। तो यही था आपका syllabus. बाकी जो cbse की तरफ से syllabus का पीडीएफ जारी किया जाता है, उसी के अंदर hindi का syllabus का पीडीएफ जो जारी किया गया था, यहाँ पर ये दे रखा था, इसके अंदर जो मैंने इस तरह से कटिंग करके आपके लिए लगा दिया है, आप देख सकते हैं। इसके अंदर बताया गया है कि निम्नलिखित पाठों से प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। जैसे अंतरा भाग दो से बात करें तो ये जो चैप्टर्स है ये आपको नहीं पढ़ने थे, जो मैंने आपको बताया भी नहीं है। और यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ कि ये चैप्टर्स अगर आपके पास ओल्ड वाली एनसीईआरटी बुक है ना बच्चों, तो उसके अंदर दिया होगा ये चैप्टर, ठीक है। तो आप क्या कीजिएगा, इन चैप्टर्स के ऊपर कट का निशान लगा दीजिएगा इस तरह से, ताकि आपको पता चल जाए कि हाँ हमें ये चैप्टर नहीं पढ़ने हैं। और जो आपकी अंतराल भाग दो वाली या अंतरा दो वाली जो किताब है, इसके अंदर से ये जो आरोह वाला चैप्टर है ये आपको नहीं पढ़ना, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बच्चों, ठीक है। और इसके आगे चले तो अभिव्यक्ति और माध्यम वाली जो पुस्तक है उसके अंदर से क्या-क्या पढ़ना था, तो तीसरा चैप्टर, चौथा चैप्टर और आपका पांचवा चैप्टर हो गया, ठीक है। फिर छठा, सातवां और आठवां चैप्टर, टोटल यहाँ पर आपको छः चैप्टर पढ़ने थे जो मैंने आपको बता दिया, ठीक है बच्चों। आशा करता हूँ कि syllabus आपको समझ में आ गया होगा, कौन-कौन से चैप्टर आपको पढ़ने हैं और कौन-कौन से चैप्टर नहीं पढ़ने हैं। और वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, आपका एक लाइक हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है इसी तरह की वीडियोस को बनाने के लिए। इससे पहले मैंने आपका पॉलिटिकल साइंस हो गया, हिस्ट्री हो गया, ठीक है, आपका जियोग्राफी हो गया, इंग्लिश हो गया, और भी जो भी class 12th में आपके सब्जेक्ट है सबका syllabus बना दिया है, उसका एक प्लेलिस्ट आपको देखने को मिल जाएगा। एक ही प्लेलिस्ट के अंदर सारा आपको वीडियो दे रखा है, मतलब syllabus वाली वीडियोस, तो आप उस प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक कर लीजिएगा, यहाँ पर आपको शो भी कर रहा होगा, ठीक है। और इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर अगर आप नए आ गए हैं और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह की वीडियोस हम आपके लिए लेकर के आते रहते हैं। जैसे ही आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बगल में आपको बेल का घंटी घंटा कुछ भी कह सकते हैं, उसका आइकन देखने को मिलेगा, उसको प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा, जिससे कि जो भी हम नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके फ़ोन पर आ जाया करे और आपकी जो तैयारी है एग्जाम्स के लिए वो और भी बेहतर से बेहतर तरीके से हो सके। आज की इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगली और एक्साइटिंग वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, खुश रखिए सभी को। जय हिंद, वंदे मातरम।